दोस्तों आप सब कैसे हो, उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों मैं तफज्जुल हुसैन और आप लोग देख रहे हो TL Gallery. आज का इस वीडियो में क्या बात करने वाला हूं आप सबको समझ गए होंगे। इंडिया-पाकिस्तान का जो मैच हुआ आज Cricket, लाजवाब है यार, गजब था ये मैच। ये देखना अगर नहीं देखा आपने तो बहुत बड़ी मिस किया आपने। क्यों इतना बढ़िया कंपटीशन देखने को नहीं मिलता है। और ऐसा हालत हुआ इंडिया का बीच में, बीच में मतलब पहले शुरुआत में देखिए केएल राहुल आउट हो गया चार रन पे, रोहित शर्मा चार रन, फिर आया विराट कोहली, विराट कोहली ने विराट कोहली ने जो पकड़ के रखा है। फिर देखिए सूर्य कुमार यादव आया तो क्या हुआ, ओ पंद्रह रन बना के दस बॉल में पंद्रह रन बना के वो भी पेवेलियन चला गया। फिर अक्षर पटेल आया, मतलब चौंतीस रन का बीच में ही चार विकेट चला गया गैलरी पे वापस। तो क्या करें, बाकी तो इतना प्रेशर था यार, देखने को विश्वास नहीं आ रहा है जो खेल इंडिया जीतेगा। ऐसे बीच में हालत हुआ है तकरीबन उन्नीस बीस परसेंट इंडिया का हाथ में और बाकी सब पाकिस्तान के हाथ में। तो ऐसी कंपटीशन में विराट कोहली को सलाम करना चाहिए। विराट कोहली और हार्दिक पांड्या ने सब्र से बर्दाश्त करके खेल को टुक टुक करके खेल के गया है। लास्ट में आखिर में ऐसा हो रहा है ग्यारह रन हर ओवर होना चाहिए, सात आठ ओवर में जो उन लोग का पार्टनरशिप ऐसा है तो सेवेंटी फाइव गेंद में आपको हंड्रेड रन सेंचुरी के ये दोनों पार्टनरशिप। इसके बाद जो देखा है आप लोग देखे होंगे, इतना बढ़िया बढ़िया सिक्स मारा है। मैं हर वीडियो यहाँ उठा नहीं सकता हूँ, वरना मैं उठा देता, कॉपीराइट लग जाएगा, इसलिए मैं वीडियो उठा करके नहीं दे पा रहा हूँ। जैसे मोमेंट है लास्ट दो ओवर, और क्या भाई कोई ऐसा गेम क्या बताऊंगा जो तीस रन से ज़्यादा चाहिए, थर्टी थ्री शायद ऐसे लास्ट दो ओवर में था। तो हारिस रऊफ आया, रऊफ ने क्या क्या बॉलिंग अच्छा अच्छा किया, सही तो क्या बॉलिंग लास्ट में आखिर जो दो गेंद मिला विराट कोहली ने छक्का मारा, सिक्स उठा दिए, बढ़िया बढ़िया सिक्स लंबे लंबे मारा है ना यार, गजब। फिर आया सेकेंड सेकेंड लास्ट ओवर में चाहिए फिर सोलह रन आया आपको नवाज। तो आने के बाद क्या हुआ, मैं उम्मीद किया था हार्दिक पांड्या तो स्ट्राइक पे थे, सोचा था सिक्स मारेगा, बेचारा आके आउट हो गया। तेरह रन चाहिए तीन बॉल में, तेरह रन चाहिए, क्या हुआ, मार दिया सिक्स विराट कोहली ने, लंबे सिक्स। फिर ये भी गेंदा हो गया नो बॉल, फिर तीन बॉल बचा, आ गया कितना सात रन, तीन बॉल में सात रन चाहिए। फिर आया दिनेश कार्तिक आउट हो गया स्टंपिंग। ऐसा हालत में लास्ट एक बॉल में एक रन चाहिए, बढ़िया आ गया खेल। तो दोस्तों यही वीडियो लेके मैं आया हूं ताकि ऐसे रोमांच खेल, ऐसे कंपटीशन खेल आगे भी देखने मिले और हमारा उम्मीद है हमारा इंडिया का टीम फाइनल तक जाके पहुंचे। इस वीडियो के ऊपर या आप लोग खेल देखे होंगे तो भी कमेंट करके बताइए आपका खेल कैसा लगा। मुझे तो बहुत अच्छा लगा भाई, मैं पूरा गेम बैठ बैठ करके देखा हूँ, बीच में थोड़ा टाइम थोड़ा काम के लिए गया था बस, बाकी ऑल टाइम मैं गेम देखा हूँ। इतना क्यों, पाकिस्तान के साथ हमारा जब खेल होता है ना तब जज्बा।